हलो नमस्कार तो कैसे आप लोग और कैसी चरी आप लोगों की तरियां तो फाइनली जो काफी टाइम से आप जीकर कर रहे थे किसरे एकजाम होगा की नहीं होगा क्या टाइमिंग रहेगी तो फाइनली एकजाम तो कंफर्म में था लेकिन आज और ज्यादा कंफर्म हो गया है क्योंकि finally आज आपका time table भी आ गया है ये पहले से fix था कि 10 तारीक, 17 तारीक और 24 से January को आपको paper होने वाला है ये alphabet के इसाफ से आपकी timing रहेगी तो जो A से C तक जिनका नाम है उनका 10 तारीक पहली पारी में होगा और पहली पारीकी timing है साड़े 8 बजे से लेकर साड़े 11 बजे की बीज़की और प्रते जिन 2-2 पारी होगी तो दूसरी पारी में आएगे D से लेकर J तक ठीक है जिनकी timing रहेगी धाई बजे से लेकर साड़े 5 बजे तक ये पहले दिन का होगी दो पारी साड़े 8 से साड़े 11 और अधाई बजे से लेकर साड़े 5 बजे तक यानि पहले दिन आपके हो जाएगे A से C पहली पारी में और D से लेकर J तक दूसरी पारी में फिर 10 तारीकी 10 तारीक को आपका सुरू होता K से लेकर N तक पहली पारी में साड़ी आर्ट से साड़ी ग्यारा और N से Q तक जो है उनका सतरा तारीकों दूसरी पारी में है धाय वज़े लेकर साड़ी पांस वज़े तक और फिर आपका होगा 24 तारीकों S से लेकर U तक जो है वो पांसमी पारी में जो साड़ी आर्ट से साड़ी ग्यारा और R से लेकर जड़ तक तक तो है वो 24 तारिक की दूसरी पारी में यानि 60 जो लाष्ट पारी रहेगी डाई से 5 अब अपने-अपने Alphabet के साफ से आप ये तो अभी भी डिसाइड कर सकते हैं, normally आपको आइडिया हो जाएगा कि आपका जो exam है भाउलाल है, भाउरी है, बगवानाराम है तो मतलब आपका पहले दिन पहले पारी में है ठीक है, अगर आपका नाम किसी का डीपर है देवकृंड हो गया, देवराज हो गया है दर्मेंदर हो गया है, तो आपका 10 तारिक की दूसरी पारी में ही आपका एक्जाम है, ठीक है इसी तरीके से जैसे मेरा नाम P.E. है अगर P.E. पे किसी का नाम है, तो 17 तारिक की जो दूसरी पारी है N. से Q. तक है तो उस तारिक में पजौती पारी में हो जाएगा तो ये आपका अब बातरी ये कॉर मैं चीज की इसके Q.E. कब जारी होंगे Q.E. तो एक जाम से एक वीक पहले जा रही होंगे और भो भी इसकी डेट आजाएगी ताइमिंग आपको बता दी जाएगी और भी इसी त्रीक शे होंगे एक साथ नहीं होंगे साब भी की ठीक है एक साथ निजा से राज्तान प्लिस के आपने देखे जाना continue नमर बाइं जायेते है उसी परकार से है साइद इसमें भी ऐसा ही रिखेंगे पहले दिन जो 10 तरीका पेपर है उनका पहले आ जाएगा फिर जिनका 17 तरीक है उनका पॉलेटर बाद में आ जाएगा और जिनका 24 तरीक है उनका जोइनिंग लोटर जो शोरी जोइनिंग लोटर कह रहा हूं मैं एडमिट कार जो है परकार से रहेगा तो दिन तो बचे नहीं है एक मेना नीर है 20 दिन मानके चलिए कि आपके पास टोटल जो है वो 20 दिन है और इनी 20 दिनों में आपको अच्छे सी त्यारी करनी है तो थोड़ा सा सीरिस होजो वहलांकि बहुत पहले ही डिसाइड हो गया था कि आपका पेपर जो है वो जनवरी में ही होने वाला है लेकिन आपको से बचों को भी भी डाउट था उन्हें लग रहा था कि साइड कुछ है समतकार हो जाए और आगे चला जाए लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं है तो 20 दिन अब बहुत सारी बचों का एक growth common सा question होता है और आप में इससे आपके भी बाइन में बहुत सारे बचों का होगा कि सरे इन 20 दिनों हम क्या करें इन 20 दिनों हम क्या करें तो फिलाल 20 दिनों में दो ही चीज़ी है करने के लिए पहली चीज है कि आप revision करें जो भी आपने अगर notes मना रहे हैं उनका revision करें और दूसरा होता है टेस्ट दे यानि practice जितनी ज़्यादा आप कर सकते हैं तो ये दो ही चीज़े हैं करने के लिए और डेली हम रोजाना आठ विज़े लाइटेस तो करते ही करते हैं तो वो जोइन कर सकते हैं तो बाकी एक वीडियो में अलग सी और बनाएंगे जिसमें ही सारी सीज़े डिसकस करेंगे कि 20 दिनों में हमें कौन कौन सी topic पर ज्यादा ध्यान देना है और किस तरह से मैं त्यारी करनी है या आज का ही official notification है 14 तारिका मैं नीचल लिंक दे दूगा या टेलिगरांग का लिंक दे दूगा प्रेला सार के नाम से है तो वहां से आपको ये डाउनलोड भी कर सकते हो जीतनी भी class ही जो हुई है उनकी pdf भी आप डाउनलोड कर सकते हो तो ये टाइन टेबल है आपका तीन दिन भी paper में total 6 पारियों का तो अपने एलफा वैट के साब सी देख लो और उसी के coding अपने त्यारी का जो है वो टाइन टेबल भी किस तरह से करना है तो एक वीडियो अलग से मना लेंगे अगर आपको चाहिए तो मुझे आप जुरूर कॉमेंट करके बता देना ठीक है चले थैंक्यू फिर आट बजी मिलते हैं रात को लाइव टेस्ट में